Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, मेरे काफ़ी सारे व्यूअर्स जो सब्सक्राइबर्स हैं मेरे, उन्होंने मुझसे एक क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा है कि सर मेरे जो चैनल के सब्सक्राइबर हैं वो अपने आप ही कम हो जाते हैं, ऑटोमेटिक वो कम होने लगते हैं। सर इसका क्या कारण है, क्या यूट्यूब मेरे सब्सक्राइबर्स को हटा देता है? सर इसके ऊपर ज़रूर हमें वीडियो बना के इस चीज़ को क्लियर कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि जो बड़े क्रिएटर्स हैं उनके चैनल पे अगर सब्सक्राइबर कम होते हैं तो उनको इतना फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे मान लीजिए उनके 1000 सब्सक्राइबर एक दिन में बढ़ते हैं और अगर उसमें से 5 कम भी हो गए तब भी उनके 995 सब्सक्राइबर तो बढ़ेंगे ही, तो उन्हें इतना पता ही नहीं लगता। ये केवल छोटे क्रिएटर्स के साथ इस तरह की दिक्कत आती है, क्योंकि उसके मान लीजिए एक दिन में 5 सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, अगले दिन उसके 4 सब्सक्राइबर कम हो जाते हैं तो उसको बड़ा दुख होता है। उसे ऐसा लगता है कि पता नहीं मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो कैसे कम हो गए, यूट्यूब ने मेरे सब्सक्राइबर्स को क्यों हटा दिया, इसका क्या कारण है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको इसकी 3 असली वजह, असली कारण बताने वाला हूं जिसकी वजह से आपके चैनल के जो सब्सक्राइबर हैं वो ऑटोमेटिक कम हो जाते हैं, कम होने लगते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं सबसे पहले कारण की। आपके सब्सक्राइबर का कम होने का सबसे पहला जो कारण है वो कारण है कि आप अपने सब्सक्राइबर्स गलत तरीके से अपने चैनल के ऊपर बढ़ाते हैं। जैसे मान लीजिए आपने पेड जो खरीदते हैं सब्सक्राइबर्स को, उनसे आपने सब्सक्राइबर ले लिए और सब्सक्राइबर अपने चैनल पे बढ़ा लिए, या फिर आपने किसी वेबसाइट से सब्सक्राइबर बढ़ा लिए, या फिर आपने किसी थर्ड पार्टी ऐप से अपने सब्सक्राइबर्स को बढ़ा लिया। उस टाइम तो आपके सब्सक्राइबर बढ़ जाते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद, कुछ समय बाद, कुछ दिनों बाद वो जो सब्सक्राइबर हैं वो आपके चैनल पर कम होने लगते हैं और आपको ऐसा लगता है कि पता नहीं मेरे सब्सक्राइबर क्यों कम हो रहे हैं, क्यों मेरे सब्सक्राइबर घटते जा रहे हैं, मैंने तो सब्सक्राइबर लिए भी थे, बढ़ाए भी थे, क्यों ये यूट्यूब मेरे सब्सक्राइबर्स को हटा रहा है। तो इसका सबसे ये पहला कारण है। अब बात करते हैं सेकंड कारण की। जो सेकंड कारण है इसका, जो दूसरा कारण है वो कारण है कि यूट्यूब आपके चैनल के सब्सक्राइबर्स को फ़िल्टर करता रहता है टाइम टू टाइम। अब आप कहेंगे कि फ़िल्टर करने से मेरे सब्सक्राइबर कैसे कम हो गए हैं, तो मैं आपको एग्जांपल के साथ इस चीज़ को समझाता हूं कि जैसे मान लीजिए किसी ने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और उसके बाद सब्सक्राइब किया हुआ है उसने आपके चैनल को, और उसने अपने चैनल को डिलीट कर दिया है, या फिर जो उसका जो चैनल है वो उस पर कॉपीराइट आ गया है और यूट्यूब ने उसके चैनल को हटा दिया है, तो वो चैनल जब यूट्यूब आपके चैनल्स के सब्सक्राइबर्स को फ़िल्टर करेगा तो उसमें उस चैनल को वो हटा देगा, जिससे आपके सब्सक्राइबर डाउन हो जाएंगे। छोटे क्रिएटर्स को ही इस चीज़ों का पता चलता है, बड़े क्रिएटर्स को इतना फ़र्क नहीं पड़ता इस चीज़ से, क्योंकि छोटे क्रिएटर्स के सब्सक्राइबर ही कम बढ़ते हैं तो उसके घटते हैं तो उसे ज़्यादा पता लगता है, ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, परेशानी होती है। तो ये इसका दूसरा कारण है कि यूट्यूब आपके चैनल के सब्सक्राइबर को टाइम टू टाइम फ़िल्टर करता है, जिससे आपके सब्सक्राइबर कम हो जाते हैं। अब बात करते हैं तीसरे और आखिरी कारण के बारे में। जो आपके व्यूअर्स हैं, आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं, जिन्होंने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, वो खुद आपके चैनल को अनसब्सक्राइब कर देते हैं। अब इसका भी मैं कारण बताता हूं कि जैसे मान लीजिए किसी ने आपके चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और आपने 10 से 15 दिन तक उस पर कोई वीडियो नहीं डाली, मतलब आप इनएक्टिव हैं, महीने में एक आध वीडियो डालते हैं या आपने 2-3 महीने से वीडियो नहीं डाली, तो जो आपके सब्सक्राइबर है उसको ऐसा लगता है कि ये तो वीडियो डाल ही नहीं रहा, तो ये मेरे लिए कोई वेस्टेज है, ये चैनल मेरे लिए कोई यूज़फुल नहीं है, तो वो आपके चैनल को अनसब्सक्राइब कर देता है। या फिर ऐसा हो सकता है कि आप एक दिन में काफ़ी सारी वीडियो डालते हों, जैसे 15-20 वीडियो आपने डाल दी, आप डेली 15-20 वीडियो डालते हों, तो जो व्यूअर है वो इरिटेट हो जाता है, जो आपका सब्सक्राइबर है वो इरिटेट हो जाता है, जिस वजह से भी वो आपके चैनल को अनसब्सक्राइब कर देता है और आपके सब्सक्राइबर डाउन हो जाते हैं। तो ये तीन कारण थे जिनकी वजह से आपके जो यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर हैं वो ऑटोमेटिक कम हो जाते हैं, आपको ऐसा लगता है, लेकिन इसकी असली वजह मैंने आपको बता दी है। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.